keto diet आपको वेट लॉस करने में और काफ़ी जल्दी वेट लॉस करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। फिर मैं इसके अगेंस्ट क्यों, ये आपको मैं वीडियो में आगे बताऊंगा। तो अभी बहुत सारे जो लोग हैं वो keto diet स्टार्ट करने वाले हैं या फिर जो लोग keto diet फॉलो करते हैं उनको ये बात पता नहीं है कि काफ़ी सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं वो उनको keto diet स्टार्ट करने से पहले keto diet के अंदर जब वो रहते हैं ड्यूरिंग कीटो उनको वो चेक करनी है क्यों और कौन सी जो ऐसी चीज़ें हैं उनको वो ट्रैक करनी है और वो क्यों इतना ज़रूरी है हम देखते हैं। फर्स्ट जो चीज़ है आपको keto diet स्टार्ट करने से पहले चेक करनी है आपका लीवर का और किडनी का फंक्शनिंग। यस, ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आप keto diet स्टार्ट करते हो, आप जब कीटोसिस में एंटर होते हो तब आपके बॉडी में कीटोन्स प्रोड्यूस होते हैं। यस, और वो अगर ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस हो रहे हैं आपके बॉडी में तो फिर आपके लीवर के लिए और किडनी के लिए, उनकी हेल्थ के लिए ये काफ़ी बुरी बात है। वो इसीलिए क्योंकि जो कीटोन्स हैं वो आपके लीवर में स्टोर होते हैं और वो अगर ज़्यादा स्टोर हो जाए तो फिर आपकी किडनी और लीवर के फेलियर के चांसेस भी है। यस, ये साइंटिफिकली प्रूफ है। ओके, सेकेंड बात, जब आप keto diet स्टार्ट कर दिया, आप ड्यूरिंग कीटो हो तो आपको बार बार आपकी जो कीटोन्स की प्रोडक्शन है वो कितनी है, उनकी लेवल क्या है, वो चेक करना पड़ेगा। वो आप चेक कैसे करेंगे? कीटो की एक स्ट्रिप आती है, उससे आप चेक कर सकते हो कि आपकी कीटो की लेवल क्या है, कितने आपके कीटोन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं बॉडी में। अगर वो ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस हो रहे तो फिर ये आपके लीवर और किडनी हेल्थ के लिए काफ़ी बुरा है। ओके, तो थर्ड बात है, जब आप keto diet फॉलो करते हो तो वो आप एक लॉन्ग टर्म तक फॉलो नहीं कर सकते और जब आपको इसमें से बाहर आना है तो उसकी भी काफ़ी सारी अलग अलग प्रोटोकॉल्स है, उसी हिसाब से आपको बाहर आना है। अगर आप वो फॉलो नहीं करते तो वो आपके हेल्थ पे ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट करता है। इसीलिए यही मेरा पहला रीज़न है कि मुझे keto diet इतना ज़्यादा पसंद नहीं है और मैं इसके अगेंस्ट हूँ क्योंकि ये काफ़ी खर्चे वाला काम है। ओके, तो अभी काफ़ी सारे ऐसे रीज़न हैं वो हम देखते हैं। सेकेंड रीज़न जो है वो है ये आपको काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेट करता है पहले एक दो हफ्ते में, क्योंकि जब आप कार्ब लेना बंद करते हो, जब आपके बॉडी में कार्ब नहीं जाते तब आपकी बॉडी जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में वाटर है वो डिप्लीट करती है, उसको बॉडी से बाहर निकालती और फिर आपको ऐसा लगता है कि काफ़ी ज़्यादा आपका वेट लॉस हो रहा है, लेकिन नहीं, आपकी बॉडी जो वाटर वेट है वो ड्रॉप कर रही है। आपकी बॉडी, आपके बॉडी में जो पानी है, क्योंकि हमारे बॉडी में सत्तर परसेंट तक पानी है और वो पानी हमारे बॉडी से फ्लश आउट होता है, इसीलिए आपको ऐसा लगता है कि पहले एक दो हफ्ते में कि आपका काफ़ी ज़्यादा वेट ड्रॉप हुआ है, लेकिन एक्चुअल में वो वाटर वेट रहता है। Okay, third, more muscle loss. आप कोई भी दूसरा डाइट फॉलो करते हो, लो कार्ब वाला, हाई प्रोटीन, तो उसमें जब आप फैट लॉस का डाइट उसमें फॉलो करते हो पर्टिकुलरली, तब आपका जो मसल लॉस होता है उसके कंपेयर कंपेरिजन में जब आप कीटो फॉलो करते हो तब काफ़ी ज़्यादा मसल लॉस होता है। क्यों?
क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि आपकी बॉडी काफ़ी ज़्यादा डिहाइड्रेटेड थी, इसी वजह से आपको एक थकान सी महसूस रहती और आपकी जो एनर्जी है वो हमेशा डाउन रहती। ओके, आप काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रेंट है, माइक्रो न्यूट्रेंट है वो मिस आउट करते हो, जैसे एंटीऑक्सीडेंट और कहो मिनरल्स और जो दूसरे विटामिन है वो चीज़ें। क्योंकि जब आप कार्ब लेना बंद करते हो और कार्ब में आपको काफ़ी सारे जो फ्रूट्स है और काफ़ी सारे वेजिटेबल्स है वो भी keto diet में आपको बंद करना पड़ता है, तो आपको न्यूट्रिशन के साथ भी कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है और ये काफ़ी बुरी बात है। ओके, थर्ड, आपको जो है काफ़ी ज़्यादा थकान होती है और ये आपके हार्मोन पे काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। वो कैसे? आपके बॉडी में जब आप कार्ब नहीं ले रहे हो, ये सब जो न्यूट्रेंट है, माइक्रो न्यूट्रेंट है, ये आपको नहीं मिल रहे, तो ये आपके हार्मोन जो प्रोडक्शन है उन पे काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट करता है और इसी वजह से फिर आपकी जो हार्मोन की प्रोडक्शन है वो भी काफ़ी ज़्यादा इनमें इंटरफेरेंस होता है और ये प्रोडक्शन अच्छी तरह से नहीं होती और जो आपके प्राइमरी हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन वगैरह ये भी अच्छी अमाउंट में प्रोड्यूस नहीं होते, तो इसी वजह से फिर आपका ज़्यादा से ज़्यादा मसल लॉस होता है। ओके, तो इसीलिए एक रीज़न है कि मैं इसको किसी को सजेस्ट नहीं करता और मेरे क्लाइंट को तो नहीं तो नहीं। और एक रीज़न ऐसा है कि keto diet जब आप फॉलो करते हो तो आपको कॉन्स्टिपेशन की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम से फेस करना पड़ता है। ये इसलिए क्योंकि जब आप कार्ब बंद कर देते हो, मतलब keto diet में ना के बराबर कार्ब लेते हो, तब आप फाइबर को मिस आउट करते हो और यही एक रीज़न है कि आपको कॉन्स्टिपेशन के प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है और सुबह आपको काफ़ी ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है। तो यही सारे रीज़न है कि मैं keto diet के अगेंस्ट हूँ और ना मैं किसी को सजेस्ट करता हूँ। तो अभी ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, अगर आपको फॉलो करना है आप फॉलो कर सकते हो, मेरा कोई इसमें एक ऐसा नहीं कि आप फॉलो मत करो या मत ये करो, आपकी बॉडी आपका डिसीजन है। ओके, मैं इसमें इंटरफेयर नहीं करूँगा। तो मेरा काम था कि आपको जो ड्रॉबैक है, जो आपके हेल्थ के साथ काफ़ी ज़्यादा रिस्क वाले फैक्टर इंक्लूड होते हैं keto diet के साथ, वो मुझे आप तक बताना पहुँचाना। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।